हेलो नमश्पार दोस्तों कैसे हैं आप सब आशा करती हूं आप सब ठीक होंगे आपकी पड़ाइश से चल रही होगी हमने इंडियन जोग्राफिय स्टार्ट किया था जिसमें हमने अपना सबसे मेजर टॉपिक जो की है मॉन्सून वह हमने कंप्लीट कर लिया है और इसफेरी इंपॉर्टेंटट वीडियो अगर प्रिलिंस के पर्स्पेक्टित देखें और मेंस के पर्स्पेक्टिफ से स्बऄं के दोनों जान सब्सें बहुत इंपॉर्टेंटों का मॉन्सून का अज आपके लिए नया टॉपिक है जो कि है अस्यों की हैं मश्रू करने द स्टार्टन को हम यहां पर देखेंगे स्टार्ट करेंगे हम इंडिस रिवर सिस्टम से इंडिस रिवर सिस्टम से स्टार्ट करेंगे पर स्टार्ट करने से पहले हम इंडिया के ड्रेने सिस्टम के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं इंडिया का ड्रेने सिस्टम जो है वह हिमालिन निकल रही है और यह पैनिंस्लुर रिवर्जा से की पथार रहे हैं उसके किसी इस जिसे लेक से निकल रहे हैं तो इस पैसिसे प्रीशिब और 20 ओरियेंटेशन इन्डिया के जो तो तरफ पहती है आई दर वह बहती है और एफिके तरफ को मैं यह वह बेंगोल के तर तो यह Sea Orientation के basis पे तीन पार्ट में है, Way of Bengal, Arabian Sea and Internal Drainage System. रिवर का जो flow है, वाटर का जो flow है, definite channel में उसको ही हम drainage कहते हैं. रिवर कैसे flow करती है, रिवर अगर मालनीजे ऐसे flow करती है, तो इस तरीके से रिवर के flow को हम कहते हैं drainage system. इसके साथ पढ़ने वाली इसकी tributaries को मिला के हम क्या कहते हैं, इस रिवर का drainage pattern कहते हैं, रिवर और उसकी tributaries को मिला कर कहा जाता है drainage system of that river, जैसे कि Indus River और उसकी tributaries को मिला के क्या कहा जाएगा, Indus Drainage System, ठीक है, वो एरिया जहां से रिवर अपना glacier या फिर rain water receive करती है, अग glacier zone corrosion point है, तो glacier पिगल के उनके water में अपना क्या करेगा, अपना पानी याट करेगा, आइदर rain fed rivers है, यानि कि पारिश के पानी से भी rivers अपना पानी लेती है, तो उस area को कहा जाता है catchment area और basin area, rivers का वो area जहां से वो पानी receive करती है, और जहां तक उनके पानी का, क्या रहता है, पूरा एक scattering रहती है, पूरा एक फैलाव रहता है, उसे हम कहते हैं catchment area और basin area, फिर पढ़ते हैं water divide, water divide के पारे में देखा जाए एक ऐसा land, एक ऐसी उठी हुई भूमी, देखें, divide कब होगा चीज, कि अगर जिसे कि यह mountain है, कुछ river इसके यहां से निकल रही है, तो वो water divide, इंडिया का great water divide क्या है, इंडिया का great water divide अगर आप देखें map पे, तो यह बना हुआ है, इस तरीके से, और यहां पर चार तरीके की reverse majorly part play करती है, इस जगह आते हैं aravalis, यह हैं विंद्यास, यह है सब पुरास, और यह हैं western guards, तो यह बनाते हैं इंडिया का great water divide, इंडिया का great water divide बनाते हैं, इधर को निकलने वाली river इधर जाएगी, इधर निकलने वाली river इधर जाएगी, इधर निकलने वाली इधर, इधर इधर, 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 इस तरीके से, तो यह इंडिया का great water divide बनता है, ठीक है, great water divide इंडिया का begin हो जाता ह Maun Beijing schedule और जब यह पास करता है आंबाला को तो यह पूरे अच्छ तिर्ज्स करौज में वॉर्ट चेजाते हैं के लिए अजने अगने रांड़ी टौकत है लिए वुन्द्याजेस को सद्पुराज उगाट यह विस्टन गाट आ घ्या तो तो यह होगे अरावलीज, विंद्या, सत्पुराजर, वेस्टन गार्ट यह ग्रेट वाटर डिवाइड का पार्ट बनाते हैं ग्रेट वाटर डिवाइड जो है वो इंडिया की रिवर्स को डिवाइड करता है इन बेयोफ बेंगॉल ब्रांच और अरेबियंसी डिवेंच सि हमारी हिमालियन रिवर्स का ओरिजिन जो है वो हिमालियन से हिमालियस के माउंटें से होता है इन रिवर्स का वाटर सोर्स क्या है ग्लेशियर्स और रेन जब इन रिवर्स का वाटर सोर्स ग्लेशियर्स है तो ग्लेशियर्स तो हमेशा प्रेजेंट रहेंगे हमेशा पिग और यह रिवर्स जो है वो अभी अपने यंग स्टेज में है अगर यंग स्टेज में हो है तो इनका फ्लो और स्पीट जो होगी वह बहुत फास्ट होगी तो महा नदी एक्जैम्पल इसका ले लीजिए यह जो होंगी वह रेन फेट रिवर्स होंगी यानि कि यह सीजनल सुखे की आध मैजमी नदी ऐसा क्या होता है कि ऑसाओ के दिनों में पानी का इनमें पानी को गोटर कफ Nh तक कि जाता है तो गिर जाता है वी सीजनल रिवर्स होती है वीसे अपने इस वक्त मेच्छर इंतना जाना नहीं होता इनका speed और flow जो होता है वो कम होता है ठीक है शुरू करते हैं हमारा हिमालन ड्रेनिज सिस्टम से यह system include करता है उन rivers को जिनका originate हिमाल्यास से होता है और उनकी tributaries को अब उनकी tributaries आइदर अगर peninsular इंडिया के किसी part से निकल रही है किसी mountain से से निकल रही है तब भी अगर लेकिन डागे जाके वो किसी हिमालन में हिमालन ड्रिवर से जुड़ जाती है तब भी उनको हम हिमालन ड्रेनिज सिस्टम के pattern में ही पढ़ेंगे यह रिवर जो है यह water लेती है ग्लेशियर से और रेन से इसलिए इन रिवर्स में हमेशा पानी बना रहता है यह पेरेनियल रिवर रहती है यह रिवर्स अभी अपनी यंग स्टेज में है अपनी यूवा स्थिती में है इनकी erosion capacity बहुत जादा होती है high speed flowing river है बहुत जाद़ सेडिमेंट कंटेन है सेडिमेंट लेके चलती है यह बहुत हाइट से बहते होई हाथ आती है तो इसलिए यह क्या erosion भी बहुत जादा करती है नहीं कटाफ बहुत जादा करती है ठीक है यह रिवर्स जो है वह डीप वैली इस गहरी-गहरी घाटियां होगा इंडस प्लेंज गेंगा प्लेंज यह प्लेंज वाला चैप्टर में आपको पढ़ा चुक है फीजोग्राफिक डिविजन में आप वो प्लीज जाके देख लीजेगा और ब्रह्मपुत्र प्लेंज जिसे हम आसाम प्लेंज भी कहते हैं तो यही रिवर्स हिमालियन फॉर्मेशन का वलेज का क्लिस थे लिवर्स हां को थेंट में टो होते हैं इसलिए आप lleva बड़े बड़े बना पाती को बंब फ्विल्स रीवल्डिवेंट से बनता है जरोड़ मिट्टी से बना बना हुआ होता है यह frater Sioking मेंट the से करती है तो 했nya एक कर लेती है अकौर्दिग तो Ig fighting in river system यह river system में consequent और antecedent rivers भी आती हैं देखिए अब consequent और antecedent rivers क्या है antecedent rivers तो वो rivers है जो कि हिमाल्यास के formation से पहले ही बहती आ रही है before हिमाल्यास formation कि वो तो बहुत पहले से पहले थी जब हिमाल्या बने तो वो हिमाल्यों को काट कर उनमें पास बनाकर अपना रास्ता बनाती चली गई फिर आती है consequent rivers consequent rivers जो हुई वो हिमाल्यास से निकलने वाली river हुई तो इनका जो formation हुआ इनका जो का example है एंडिसेडंट रिवर्स का इन रिवर्स के पास बहुत ज़्यादा मात्रा में water होता है इन रिवर्स में यह क्या बनाती हैं डीप वैली जैने कि बहुत स्भाइटों पत्रों को बहुत कारतें हुए चलेंगी तो घाटियों का निर्माइड करते हैं Natomiast ओझासिंगी हुए हुँसे यह सबासबी गया है बार lot और बनलेक्डिंटी प्रडॉक्शन सब्सक्तिती एलोन प्लेंस में आकर बहती है ना यानि कि समतल भूमे में जब यह आकर बहेंगी तो यह नेविगेबल बन जाएंगी मतलब इसमें नौकायान बोटिंग वगेरा हो सकती है जैसे कि कुछ इसकी पूरी लिस्ट डाउनलोड कर सकते हैं तो अपना वाटर रेंफॉल से लेती है रेंफेड रिवर्स होती है यह रिवर्स होती है सीजनल होती है कहीं जब रेंपर आएगा वर्नना इन smoky मात्रह बहुत ज्यादा काम हो जाती है इंडीके पलेट सब्सक्राइब नहीं है इनकी इनकी जो पुरानी हो चुकी है अपने सब्सक्राइब कर दिया अब यह सिर्फ बह रही है तो इस वजह से इन सब्सक्राइब करेंगी इनकी सब्सक्राइब करेंगी इनके पास लिमीटेड अमांट फेडिमेंट होते हैं इतने अच्छे से प्लेंज का एक्स्पांड नहीं कर पाती है सब्सक्राइब करेंगी चलेफ ब्लेंड नहीं होगे और इनकी समुद्र से मिलने वाले यह तरेंगी तो इस वक्त ही बना करेंगी सडिमेंटटों का से मुस्क्राइज शोटा करेंगी इतना चाहिए इंगी कि यह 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 जो होती है कि गहरी घाटियों में नहीं फ्लो करती इनकी hydroelectric production capacity भी लो होती है इनकी speed बहुत कम है और इनकी electric capacity already use करी जा चुकी है बहुत सारे hydropower projects already चल रहे हैं peninsular इंडिया में इनकी production capacity already use करी जा चुकी है इस system की reverse होती है वो navigation में बहुत useful होती है लेकि navigation कहां हो पाता है सिर्फ सिर्फ डेल्टा रीजन में क्योंकि वही पही पानी की मात्रा जादा होगी जैसे कि national waterways 5 कहां है महा नदी डेल्टा रीजन में तो यह थी हमारी peninsular rivers अब हिमालन drainage system का हम पार्ट पढ़ते हैं तो उसमें 3 drainage pattern देखेंगे हम इंडस river system गंगा river system और भ्रह्मपुत्र river system आज शुरू करते हैं हम हमारा इंडस river system यानि की सिंदू river ठीक है आज हम देख पढ़ेंगे हमारे इंडस river system के बारे में इंडस river की length जो है वो 200, 2,800, 80 km है अब इसकी जो updated length बताई जा रही है वो 3,180 km बताई जा रही है पर अभी भी books में 2,880 km लिख्यों है इंडिया में इसकी length 11,014 km लिख्यों है 1114 km जाने की 1114 km की length इंडिया में बहती है यह इतना cover यह इंडिया में करती है इसका total catchment area इतना है 11.65 lakh km पर इंडिया में इसका catchment area कितना है 3.21 lakh square km इसके इंडिया में इंडिया में एंटर करती है जो लद्दा की capital है ले वो भी इंडिया के किनारे है देखी यह इसे बहती है तो अगर आप इतर की साइट फेस करके खड़े होंगे तो इसका right hand side यह होगा और इसका left hand side यह होगा तो इसकी जो उपर वाली tributaries है और राइट hand side tributaries है और नीचे वाली tributaries जो है वो left hand side tributaries है तो इसके right hand side में कौन से tributary है शोक रिवर जो की सियाचन glacier से निकलती है नुब्रा वैली से होते वे गुजरती है गिल्किट रिवर यह पाकिस्तान occupied कश्मीर में आता है स्वात रिवर कुनर रिवर काबुल रिवर खुर्रम रिवर तोची गोमल जोब यह सारी की सारी इसकी right hand tributaries है इसकी left bank tributaries मे important है शोहन रिवर सूरू रिवर जासकर रिवर जासकर रिंज में बहती है तो यह जासकर रिवर भी इसकी ट्रिब्यूट्री है जेलम चिनाव रावी व्या सत्लस पिती चिनाव यह इसकी important tributaries है यह सारी के सारी मिल जाती है यहाँ पर इंडिस रिवर के साथ कहां पर? पाकिस्तान में और यह यहां पर क्या हो जाता है? फ्लो हो जाती है अरेिएञ सी में अरेबियन सी में यह मिल जाके tumThis शुरू करते हैं इंडिस रिवर का जो ओरिजनेशन होता है वो एक glacier से होता है जिसका नाम है बुकार्चु glacier के लास mountain range में ग्लेशर है तिबबत रीजन के ठीक है यह यहां तिबबत में सिंदु river का नाम जो है वो है सिंदी खंबन इसका मतलब होता है लाइन्स माउथ इसकी शेप जो है वो शेर के मुझ जैसी शेप है तो इसलिए इसक फ्लो होती है लदाग और जासकर range के बीच में देखिए मैं आपको ब्ताया था ट्रांस ainalya में काराकोरम लदाग जासकर तो यह river लदाग जासकर range के बीच में फ्लो करती है ys纜़ लदाग के कैपिटल है वो भी इंड़र के ही a banks में है नंगा परवत के पास इंडर river रिवर बुंसी गौर्ज से होते हुए पाकिस्तान में एंटर कर जाती है चिलाज वाले एरिया में यह रिवर पाकिस्तान में प्लेंस में एंटर करती है अटक में ठीक है अटक प्लेंस हैं यहां पर पाकिस्तान वाले पार्ट में उसमें यह हिमालिया के पार्ट को क्रॉस हो कर समतल भूमी यानि की प्लेंज में एंटर कर देती है और यह पाकिस्तान में एंटर करती है बुंसी गौर्ज द्वारा बुंसी गौर्ज बनाती है और पाकिस्तान में एंटर करती है चिलास से पंचनड नदी इसमें मिलती है मैथानपोर्ट पाकिस्तान में यह रिवर फॉ प्रीज हैं शियोग हुन्जा गिलगित स्वाथ काबुल गोमल खुर्रम तोची विभुवा संगर और शिगार और इसकी लेफ्ट हं ट्रिब्यूट प्रीज है यानि की नीचे से जुड़ने वाली ट्रिब्यूट रीज है इस रिवर की जासकर शुरू जेलम चिनाव रावी व्यास सत्ला जो है इनहीं हमने पंचड कहा है जो कि इंड़ट रिवर में जाके मिल जाते हैं थान कोट पर फिर्वर में इंका संगाम हो जाता है मिधान कोट वाले पारट में आगे पढ़ते हैं अब हम देखते हैं वन बाइवान इस रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरिस के वारे में जो कि एक इंपॉर्टन लेक है फ्रेश वाटर लेक जो कि है वुलर लेक वह भी जेलम रिवर पर ही बनी हुई है जेलम रिवर चैनाब रिवर से जाके मिलती है जांग पाकिस्तान में ठीक है यह रिवर और ऑजिनेट होती है वैरिनाग स्प्रिंग जमू कश्मीर से यह रिवर इस पर नौकायान बोर्ट वगेरा चलाई जा सकती है यह रिवर फॉर्म करती है इंडिया की लार्जिस्ट फ्रेश वॉर्टर लेक जो कि है वुलर लेक किशन गंगा इस रिवर की मेजर चिब्यूट्री है यह रिवर जो है वह इंडिया और पाकिस्तान के बॉर्डर रिजन पर फ्लो करती है पाकिस्तान में यह रिवर चेनाप से जाके मिल जाती है जहांग डिस्ट्रिक्ट में किशन गंगा पर ऊरी प्रोजेक्ट बना हुआ है ठीक है वेक्त ता कि तरह हमार चमाव रिवयर हमाचल अक्राफ चंद्र और भागा नोल यहां पएस यहां पर broke सी के लिए वहीं पर ये दोनों रिवर मिलती है चनाव रिफाका में पानी यिज पाण करती है हिमाचल फर्देश शमु कश्मीर वाले पाठ और опас को और इनियस रिवर से मिल जाती है में को पाजिक एगस्तान में जहां पे सारी पांचों की पांचों नदिया मलती हैं, ये लार्जेस्ट रिवर है पंचड गुरूप में जहेलाम के चिनाब रिवर में जो चिनाब रिवर है फो लार्जेस्ट रिवर है in terms of catchment area catchment area के terms में देखा जाए तो सबसे बड़ी रिवर कौन सी है चिनाब रिवर जमू कश्मीर में दुलस्ती सालल बगली हार प्रोजेक्ट है इस रिवर पर लोकेटेड मरुसधर और तभी इस रिवर की important Tributaries है आपने जमू तभी का नाम सुनाओगा ट्रेंज के नाम होता है जमू तभी एक्सप्रेस तो तभी रिवर के किनारे पर जमू शहर बसा हुआ है और तभी और मरुसधर इस रिवर की important Tributaries है जमू कश्मीर में इस रिवर पर पाकलदूल प्रोजेक्ट है मरुसुधर रिवर पर पाकलदूल प्रोजेक्ट है जमू कश्मीर में ठीक है और तभी रिवर पर चिनानी प्रोजेक्ट है जमू कश्मीर में ही जो कि इस रिवर की Tributaries है यानि कि चिनाब डिवर की यहार सिटी जो है वो रावी रिवर के किनारे पर बसा हुआ है सराय सिंदु में जाकर यह चनाप से मिल जाती है पाकिस्तान में इसके ओपर थीन प्रोजेक्ट बना हुआ है चमेरा डैम बना हुआ है शापूर कांटी प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट है चमबा वैली से होते हु के नाम से भी जानते हैं इसका नाम तो आपने सुना ही हो गारजीट सागर प्रोजेक्ट थी कर भी रिवर के ऊपर है और यह पढ़े पंजाब में ही है यह अभी प्रपोज्ड है इस से वर के ऊपर इसके बाद सत्लज और एगी एक लास्ट टिपूटरी मेजर टिपूटरी इंडस की ब्यास रिवर रौतांग पास के पास ब्यास कुन से होका निकलती है हिमाचल प्र पदेश पंजाव वाले पार्ट को कवर करती है हरीके में ये जाकर किससे मिल जाती है सत्लद से जाकर हरीक इसी रिवर के उपर हिमाचर प्रतेश में यह रिवर जो है वह महाराना परताप रिजर वायर का फॉर्मेशन करती है जो कि पॉंग डैम का रिजर वायर है सतलज रिवर राकश ताल और की राकश ताल राकश ताल और जिसे हम राकश ताल भी कहते हैं उससे निकलती है जिसका टिबत में नाम लांगचिन खंब है यह शिपकिला दर्रे से होते हुए इंडिया में एंटर करती है बाक्रा नांगर प्रोजेक्ट गोविन सागर रिजर इस रिवर के उपर बने हुए हैं ब्यास से मिल जाती है सतलज रिवर ह़िके में चनाप MR मिल जाती है उत्पवता से इस वर बीको लों में इंटर मैं एंटर करती है शिप के लापास द्वारा तो गाइस यह था हमारा important important इंडस रिवर के बारे में जो कि आपको एक्जाम में आने लाएक ज़रूरी है यह पुरा fact-based था जितना समझाय जा सकता था मैंने आपको समझा दिया अब आपका काम क्या है इंफेक्स को बढ़कर revise करना ठीक है इंफेक्स को बार बार learn करना अगर आपने प्रिवेस वीडियो नहीं देखे हैं वह भी देखिएगा हर टॉपिक बहुत ज़्यादा